इस एक्शन रिप्ले से इस सिती बिल्कुल साफ हो जाएगी जूरदार शॉट लगाने की कोशिश की थी लौगन शेत्र में फिल्डर मौजूद कोई गल्ती नहीं की बाल के उपर आखरी समय तक निगाए ठिकाय रखी चेत्रक्षक ने बहुत की अच्छा नियंत्रा और संत पूरे उप्सा के साथ कोई गल्पी नहीं की नए बल्लेबाज आए हैं एक पहुत ही युवा कि लाड़ी रुद्र रुद्र परताप आए बल्लेबाजी करने के लिए यही दिल्ली की क्रिकिटी खास्यत है कि अगर आप प्रतिवाशाली बल्लेबाज हैं तो उम्र का कोई प्रभाव और असर देखने को नहीं मिलता आप देख सकते हैं इस बल्लेबाज के लिए एक बहुत ही सुनहरा मौका एक बहुत ही महान शर्ण कि आप खेल के मैदान में और आप आपका मैच सीधा परसारिद किया जा रहा है डीडी स्पोर्ट्स पर कि अग्याइब कलायों के साहरे खेली पेटरीन यहां पर अपनी कलायों का फरिचे दिया यहां पर और वो लोग देखें जब बल्लेबाज स्टांस लेता तो स्टंप उनसे ऊपर निकल जाती है प्राइब करें लिए पाइब करें और यहां पर जो चैस्ट काड़ गना लिया है और जैसी हो चुकते है तो स्टंप सुन्प के ऊपर निकल जाती है प्राइब करने के लिए पहले अंदर कैप पहना है उसके बाद उनसे हल्मेट को पैना फिर से प्राइब के पढ़ने के आज बाहर की तरफ निकली और बिल्कुल तहीं अंदाज में ये उनको छोड़ा और मुझे लगता है मरोज योदी सचिन तेंदूल का रित समय इस मैच को देख रहे होगे तो जरूर उनको ऐसास हो रहा होगा कि कभी उनका भी ऐसा समय था बिल्कुल सही का आपने और इस मौके पर मुझे आकाश शोपड़ा का वाकिया नजर आ रहा है कि आकाश शोपड़ा जिनका संबन सॉनेट क्लब से और जब उन्होंने क्रिक्ट की शुवात की थी तो उस समय लेक गार्ड्स उनके साइस के नहीं आये थे उनकी माता जी ने नॉर्मल एक्स काट्स को कैची से काट करके उनके साइस का बनाया था तो आप देख सकते हैं कि इस युवाक लाड़ी के लिए बहुती सुनहरा मौका रुद्र परताप जिन्होंने बहुती अच्छी बल्लेवाजी किया हालांकि अभी तक उन्होंने अपना खाता नहीं ख क्योंकि है पुलिस कोड़ सततरन कि इन विकेट के नुकसान पर योगेश ससी अभी भी पिछ पर माजूद है अच्छिस के विक्तिकत योग पर और अच्छा मनोज की योगेश को यहां से अपने हाथ खोलने होंगे क्योंकि अब इस पारी में कोई खास समय शेश नहीं है कि अब अब यहां पर वच्छे है यादि क्या रहा है गेगे और बच्छे है उझे लगता है यहां पर इस शिंगल को लेना चाहिए था वल्यबास को कि काफी समय से बल्लेवाज करना कफ्तान में बिल्कुल इस सभी फिल्टर सीमा रहा के बाहर सीमा रहा के उपर खड़े कि वहीं गल्पी पहला रण यह आपने ले लिया होता तो शायद वह एक और आपके खाते में चुटता और मिस्फिल्ड भी हुआ यहां पर उसका आपके बाहर पहुंच माइए अठाटरन के नुक्सान करता है अगरे अधिक बाहर पढ़ने रहा है और बाहर की तुमिदी और मुझे लगता है इस बल्लेवाज का नम पीनी पूर गॉर्ड में आशकता है मनोश्यों की मात इंकी और पांच साल है बिल्कुल पांस साल की अमर में आप फानल मैच केल रहे हैं कहीं न कहीं ऐसा आपने कुछ जरूर किया है कि कफ्तान ने आपको फानल मैच में मौका दिया है पर एक अच्छी शुवात है अगर रूतर की बात की जाए क्योंकि लगातार इस तरही की क्रिक्ट केलेंगे तो कहीं न कहीं उन्हें इस क्रिक्ट के अनुभाव का लाब मिलेगा आला की बाल हवा में जरूर रही थी लेकिन भागे शाली रहे रूतर और रूतर को जैसे ही स्ट्राइक पर देखा संकल्प में सभी खिलाडियों को 30 गस के दैरे में तैनात कर दिया है अच्छी कफ्तानी संकल्प द्वारा क्योंकि उनकी कोशिश ही होगी कि रूतर को अध थिक डॉट बॉल्स पैकिंग है उसका लाव आपको वश्य मिलेगा वही सब कुछ किया दिल्ली वांडरस के गिन बाजो ने इसी के साथ बारी के उन्निस ओवर समापत हो चुके हैं कुलिस कोर 78 रन तीन विकेट के नुकसान पर मेत्पून योगदान दिया था मनोज ने जो की पारी की शुवात करने आया थे 33 रन बनाने में सफल रहे वहीं दूसरी तरफ अभी योगेश सती पिछ पर मौझूद हैं बाइहात के बल्लेबास जामिय उन्निस्टी का खुबसूरत हरा बारा क्रिकेट मैदान और इस मैदान पर वर्ष भर क्रिकेट आयोजिट की जाती है और इस मैदान से एक ऐसा खिलारी निकल करके आया जिसने अंतरा स्टेस्पर पर भारते बल्लेबासों की थात जमादी जी हाँ आप सूच रहे हैं कि वो कौन सा ऐसा बल्लेबास होगा हम आपको बता दे कि वरिंदर सेवाक का सम्मंद जामिय उन्निस्टी से इसी मैदान पर उन्होंने काफी वर्षों तक करके ठेली फिलान पारी कान तीम ओवर ले करके आये हैं संकत चीन के कप्तान और पहली गेंद पर यहाँ पर सपांता मिलती हो ही वल्लेबास आउटो कर जाते हुए ड्राइब गरने आता था एक्स्ट्र कमर के उपर से लेकिन गेंद को नीचे रखने में काम्याब नहीं पाए और वहाँ पर खड़े बिल्डर बर्ष के हाथों में गेंद गई और एक अच्छा स्कूर यहाँ पर बन पाता लेकिन फिलाल बातों पांच गेंदें यहाँ पर और अनिशेज हैं और देखने इन पांच गेंदों कितने अरण बनेंगे कि योगेश्चती आउटो कर जाते हुए कि अच्छा सामना किया 26 रन अपनी टीम के लिए रहे यह बहुत ही तीम ही कि अभी तक बल्लेबाद ही यहाँ पाते हुए प्रशान तते जिन्नों ने उस बेदीनी क्या इसको पकड़ा था कि सती क्या उतोने के बाद नए बल्लेबाद मैदान पर पहुंचते हुए करेंगे बच्छी पांच गेंदों का इस पांच गेंदों कितने और रंग बनाते हैं वही कफ्ताम में एक पर फिर से नजदी की खिलाड़ियों को चान तरफ हंगे घटा कर दिया है इससे कि बड़ा स्टोप ना खेल पाए और समके बाहरी गेंदी थी थर्द मैं की तरफ पहली गेंद को और एक रण यहां पर लिया और वही अंजाम जो चाहते देए पहली गेंद पर सिंगल दे दिया जाए तो फिर वो जो नन्ना मुन्ना वल्लेवाज पांच वर्शी है इस समय द्रूग सामना करेंगे और इन पांच गेंदों चार बच्वी गेंदों पर कित सूरा तुमका स्टांस कि खलाईयों का बहुत अच्छा स्तेमाल हाला कि नॉन स्ट्राइकिंग पर महजूद बल्लेवाज ने रलेने की इच्छा जरू जाय की थी लेकिने रुद्र ने मना कर दिया अज़ा लगता है कि रुद्र अधिक से अधिक स्ट्राइक अपने पास रुद्र को और प्रण्यार और बाहर की तरफ में कल गई थी रुद्र के वल यह को पुष करने की कोशिश की थी लेकिन के महुच से काफी दूर थी अधिक से थोड़ा सा फ्लाइट किया ताही कि रुद्र का खाता खुलता हुआ मैदान में मौजूद इस्तारे दश्कों ने तालियों के साथ स्वागत किया रुद्र के पहले रंगा पाच परश है नन्ना मुना बल्लिवाज जिन्नोंने एक रंड की मदद से अपना खाता कोला फिलाल इस टाइक पर नई बल्लिवाज है अंचित यादव मात्र दो गेंदे शेश इस पारी में दिल्ली इलेवन मुल्खरने की कोशिश कीती लेकिन रुद्र अपनी क्रेज में माजूद यहां से ऐसा लगता है कि शायद ओवर की समाप्ती कर दी है अंपार ने वीस ओवर्स की समाप्ती के पशाथ कोली स्कोर असी रन चार विकेट के नुकसान पर यानि कि वीस ओवर्स में दिल्ली वांडा स्कोर